नमस्कार, मैं हूं आशुतोष और आप देख रहे हैं Satya Hindi dot com. Satya Hindi dot com के खास कार्यक्रम ashutosh ki baat में आपका स्वागत है। आप स्क्रीन पे एक शख्स को देख रहे होंगे, इनका नाम है पुष्पेंद्र सिंह चौधरी जी हैं। ये किसानों के नेता हैं। हमारे कार्यक्रम में अक्सर आपने इनको देखा होगा। आप सोच रहे होंगे जब पूरी दुनिया, पूरा भारत इस वक्त चर्चा कर रहा है चार और एक यूनियन टेरिटरी यानी पुडुचेरी के विधानसभा चुनाव के बारे में, हम पुष्पेंद्र जी से क्यों बात करने जा रहे हैं और किस लिए बात करने जा रहे हैं? बात करना जरूरी है, इसलिए बात करना जरूरी है कि क्या इन विधानसभा चुनाव के हल्ला गुल्ला के अंदर क्या किसानों का मुद्दा पूरी तरीके से गुम हो गया है? वो किसान जो हजारों की संख्या में दिल्ली के बॉर्डर पर पिछले 120 दिनों से बैठे हुए हैं, उन किसानों की क्या कोई आवाज नहीं है? क्या इन चुनाव में किसानों का कोई मुद्दा नहीं है? भारत के इतिहास में इतना बड़ा किसानों का आंदोलन फिलहाल नहीं हुआ, इतने लंबे समय तक जो चल रहा है। तो यह महत्वपूर्ण सवाल है और यह सवाल देश की नब्ज टटोलने का सवाल है कि जो किसान इतने दिनों से लगातार धरने पर बैठे हुए हैं, दिल्ली के चारों तरफ बैठे हुए हैं, अचानक पूरी बहस से, पूरे विमर्श से, पूरे डिबेट से, पूरे डिस्कोर्स से अगर गायब हो जाएं तो ये कई गंभीर सवाल खड़े करता है। एक सवाल खड़ा करता है, क्या हमारी राजनीतिक संवेदनशीलता इतनी संवेदनहीन हो गई है कि किसान बैठे हुए हैं, भयानक सर्दी में बैठे थे और अब गर्मी का मौसम आ रहा है उसमें बैठे हैं, इनकी कोई सुनने वाला नहीं है। दूसरा, क्या इन किसानों के आंदोलन का इन चुनावों पर किसी तरीके का कोई असर पड़ने वाला है या पड़ने वाला नहीं? अगर नहीं पड़ रहा है तो फिर भारत के लोकतंत्र पर गहरे सवाल खड़े हो जाएंगे। सवाल इसलिए खड़े हो जाएंगे, क्या सरकारें इतनी पावरफुल हो गई हैं, उनका प्रोपेगेंडा इतना पावरफुल हो गया है कि किसानों को मुद्दे उनको लोगों तक कनेक्ट नहीं जोड़ पा रही है। तो बहुत सारे सवाल है। सवाल यह भी है किसानों के इस आंदोलन का भविष्य क्या होगा। सवाल यह भी है कि सरकार उनकी नहीं सुन रही है तो आगे का मार्गदर्शन क्या होगा, आगे का रास्ता क्या होगा। इन सब पर पुष्पेंद्र जी से करेंगे सीधी बातचीत आज करेंगे, लेकिन उसके पहले छोटी सी अपील। Satya Hindi डॉट कॉम में कोशिश है ईमानदार पत्रकारिता के लिए, आजाद पत्रकारिता के लिए, बेबाक और निर्भीक पत्रकारिता के लिए। इसके लिए जरूरी है कि आप हमारी बातों को सुने, हमारी मदद करें, हमारे आर्थिक, हमें आर्थिक तौर पर मदद करें, सत्य हिंदी सदस्यता अभियान के साथ जुड़ें और साथ ही साथ हमारा मोबाइल ऐप भी डाउनलोड करें। तो पुष्पेंद्र जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अक्सर आपके साथ हमने बहुत सारे मेहमानों के साथ बातचीत की है, उसमें कई बार मुद्दे बहुत गहरे भी आए और कई बार मुद्दे गुम भी हो गए।
जी, धन्यवाद।
तो मैंने सोचा कि आज आपसे सीधी बातचीत करनी चाहिए। मेरा पहला सवाल यह है कि जो किसान पिछले हजारों किसान बैठे हुए हैं, ऐसा लग रहा है जैसी उनकी आवाज पूरी तरीके से गुम हो गई है। अब तो अखबारों में भी उनके बारे में खबर सुनाई नहीं पड़ती है, यूट्यूब चैनल पे भी अब शायद वो दिखाई नहीं पड़ते हैं। क्या कारण है?
देखिए आशुतोष जी, जो शिकंजा जैसा आपने बताया कि सरकारें इतनी पावरफुल हो गई हैं कि आज भी अगर आप वास्तविक रूप से जाएं टीकरी बॉर्डर, सिंघू बॉर्डर पर लगभग 25-25 किलोमीटर लंबे काफिले में आ, किसान बैठे हुए हैं। और यहाँ कल गाजीपुर बॉर्डर पर मैं स्वयं भी जाता रहता हूँ, कल भी था, किलोमीटरों के लंबे जो है काफिले लगे हुए हैं। लेकिन फिर भी जिस प्रकार का मीडिया का कवरेज उनको मिलना चाहिए, हालांकि कुछ मिला भी, लेकिन कुछ नेगेटिव भी मिला, पॉजिटिव भी मिला। और आप जैसे जो वरिष्ठ पत्रकार हैं यूट्यूब के माध्यम से और अन्य चैनलों के माध्यम से, सत्य हिंदी डॉट कॉम के माध्यम से आपने लगातार आवाज को बुलंद करने का काम किया है। लेकिन कहीं ना कहीं सरकार की ये कुछ मंशा ऐसी लगती है कि भाई ठीक है, जिसको जो है कारपेट के नीचे डाल दिया जाए इस मुद्दे को, इससे बड़ी घटना देश के सामने चुनाव रख दी जाए, और यदि चुनाव में हम जीत गए तो ये बता दिया जाए कि देखिए सारा देश हमारे साथ है और इनका कोई मुद्दा नहीं है, चंद मुट्ठी भर किसान यहाँ बैठे हुए हैं। जबकि मेरी अपनी राय है कि ये किसान आंदोलन व्यापक रूप ले रहा है, इसके साथ और मुद्दे भी लगातार जुड़ते चले जा रहे हैं और जो आपके माध्यम से देश के सामने जाने बहुत जरूरी है।
जी।
मैं पांच छह स्नैपशॉट्स अगर आपकी आज्ञा हो तो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, जिसका प्रभाव सामान्य व्यक्ति पे भी पड़ता है और किसान पे भी पड़ रहा है।
जी।
<clears throat> हमारे देश की जो जीडीपी थी वो कांस्टेंट प्राइसेस में बता रहा हूं, अठारह उन्नीस की 140 लाख करोड़ थी, जो 19-20 में यानी उसके पिछले साल 146 लाख करोड़ रुपए हो गई, और 20-21 जो पिछला साल गया है उसमें घटके 134 लाख करोड़ रुपए हो गई। ये गलत नीतियों की वजह से हुआ है। हमारा जो बजट था पिछले साल का जो साढ़े चौंतीस लाख करोड़ रुपए था, उसमें से साढ़े अट्ठारह लाख करोड़ रुपया हमारा उधार है, कर्जा है।
हम्म।
यानी गांव में जिसे कहते हैं कि हम उधार लेके कर्जा लेके घी पी रहे हैं। और इसी के कंसीक्वेंस में पिछले दिनों आरबीआई के पूर्व गवर्नर डी सुब्बाराव का एक आर्टिकल छपा था टाइम्स ऑफ इंडिया में, जिसमें उन्होंने बताया था कि हमारे ऊपर जीडीपी का 90% कर्जा हो गया है जो सस्टेनेबल नहीं है, और हमारे देश के बजट का 40% हम जो है ब्याज में ही खर्च कर रहे हैं, जो हमारे लिए बहुत ही घातक सिचुएशन बनी हुई है।
हम्म।
इसका प्रभाव भी हमारे देश के तमाम लोगों के ऊपर पड़ रहा है। इसके अलावा तमाम चीजों को बेचने का काम ये सरकार कर रही है, जो ये कहते थे दम्भ भर के कि हम देश नहीं बिकने देंगे।
हम्म।
अभी पिछले दिनों जो इंडियन एक्सप्रेस में रिपोर्ट आई है, चाहे वो रेलवे हो, टेलीकॉम हो, रोड्स हो, हाईवे हो, ब्रिजेस हो, या आपके स्टेडियम हो, या हवाई अड्डे हो, पेट्रोलियम हो, शिपिंग, वाटरवे, सबको बेचने का काम ये सरकार कर रही है।
जी।
और इसके कंपैरिजन में आप देखें कि जब ये कहते थे कि भाई जो है 120 डॉलर में कच्चा तेल आता था, 60 में बिकता था और 55 में 60 में बिकता था तेल, उस वक्त ये कहते थे 35 में हम देंगे, अब ये 100 में बेच रहे हैं। यानी कि हम दो हमारे दो की सरकार बन गई है और डीजल नब्बे, पेट्रोल सौ का इनका नारा हो गया है। इसके मुकाबले में मजदूर लगातार गड्ढे खोद रहा है इस देश में, बहुत ज्यादा संख्या मजदूरों की बढ़ गई है क्योंकि उनके पास कोई रोजगार नहीं है, बेरोजगार व्यक्ति घूम रहे हैं।
जी।
और इसके कंपैरिजन में इनके खुद के जो दो हैं, यानी अडानी अंबानी, मैं नाम लेकर कहूंगा, पिछले साल की जो लिस्ट आई है सबसे ज्यादा धन यदि किसी का बढ़ा है तो 16 बिलियन डॉलर अदानी का बढ़ा है, 8 बिलियन डॉलर जो तेरहवें नंबर पे है वो अंबानी का बढ़ा है। और अब मैं अंत में जो एक लंदन बिजनेस स्कूल के प्रोफेसर का एक लेख आया था उसको मैं रेफर करते हुए कहूंगा कि जिस प्रकार से इस देश में एक बैल की दाएं चल रही है और जिस प्रकार से उन्होंने ये कहा है कि चुनाव के बीच में जो है, असल में चुनाव और एक घटना होती है चुनाव पांच साल में, लेकिन उसके बीच में लोकतंत्र जीवंत होना चाहिए, जीवित रहना चाहिए।
हम्म
और लोकतंत्र का गला घोटने का काम, कोई पत्रकार कुछ स्टोरी कर दे उसको जेल में डाल दो, कोई ट्वीट कर दे उसको जेल में डाल दो, कोई प्रोफेसर कुछ आपके खिलाफ लेख लिख दे तो उसको इस्तीफा देने के लिए मजबूर कर दो।
हम्म
तो ऐसी बुरी स्थिति लोकतंत्र की हो गई है कि लोकतंत्र को बचाने के लिए सारे देश को, जैसे ट्रंप के खिलाफ वहां पर सारे संस्थान उठ खड़े हुए थे, मीडिया, जुडिशरी, उनके खुद के पार्टी के लोग, खड़ा होना पड़ेगा, वरना सारे देश को बर्बाद करने का काम कर दिया जाएगा।
जी।
जी
पुष्पेंद्र जी, मैंने आपको पूरी पूरी अपनी बात रखने के लिए मौका दिया, लेकिन मेरा जो बुनियादी सवाल है, बुनियादी सवाल यह कि जब सरकार पीछे हटने के लिए तैयार थी, सरकार कह रही थी कि भाई हम डेढ़ साल तक या दो साल तक हम इन कानूनों को बैक बर्नर पर रख देंगे, सुप्रीम कोर्ट ने बीच में हस्तक्षेप किया था और सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि भाई आप पीछे रख दीजिए इन कानूनों को। वो मौका था जब आप लोगों को सरकार की बात माननी चाहिए था, आपने सरकार की बात नहीं मानी, आप लोगों ने, आप अपने जिद पर अड़े रहे, क्या तो मेरी चलेगी नहीं तो नहीं चलेगी। तो अब सरकार आपकी नहीं सुनती है तो उसके लिए सरकार जिम्मेदार है या आप लोग जिम्मेदार है?
नहीं, देखिए, जिस प्रकार से संख्या में लें, तीन लाख किसान दिल्ली घेरे बैठे हुए हैं, लगभग जो है 300 किसान भाइयों की शहादत हो गई है, चार महीने का वक्त बीत गया है, दो महीने से वार्ता नहीं हुई है। ये इतना विशाल आंदोलन है कि इसके बावजूद सरकार का ना सुनना केवल एक ही बात बताता है कि हमें 300 सीटें मिल गई हैं, अब हम किसी की नहीं सुनेंगे, 2024 तक नहीं सुनेंगे। इसीलिए हमने एक रणनीति अपनी बदली कि भाई ठीक है, अगर आप वोट की भाषा समझते हो, वोट के माध्यम से ही सारी चीजों को आंकते हो या पैमाना आपका केवल वोट है, तो अब से लेकर के 2024 के बीच में जो भी चुनाव आएंगे उनमें हम आपका विरोध करेंगे। हम कहीं पांच परसेंट वोट घटाएं, कहीं दस परसेंट वोट घटाएं, कहीं बीस परसेंट, जितनी भी हमारी क्षमता होगी, क्योंकि छोटा वर्ग नहीं है किसान, आधी आबादी इस देश की खेती किसानी पर निर्भर है। तो उस रणनीति को हम लेके चल रहे हैं। जहां तक वार्ता की बात आपने कही, वार्ता के विषय में तो इन्होंने कभी भी जो मांगे मूल हैं उन पर चर्चा ही नहीं की। इन्होंने कहा कि हम हम कमेटी बनाएंगे, सुप्रीम कोर्ट की कमेटी किस प्रकार की थी उसका सारे देश ने तमाशा देख लिया। तो ये वार्ता निरर्थक थी और जो वार्ताकार थे वो भी उनके हाथ में कोई ताकत नहीं थी, वो सफल होने की संभावना नहीं थी।
बट पुष्पेंद्र जी,
जी
पुष्पेंद्र जी, आप सरकार पे आरोप नहीं लगा सकते, किसान कम से कम सरकार पे आरोप नहीं लगा सकते कि सरकार आपसे बातचीत नहीं कर रही। दस राउंड की बातचीत हुई है और दो कैबिनेट रैंक के मिनिस्टर्स आपसे लगातार बातचीत कर रहे थे। सरकार की तरफ से स्पष्ट प्रपोजल भी आया था, पराली का कानून था, उन्होंने कहा ठीक है हम इसको बैक रख, इसको विड्रॉ कर लेते हैं। बिजली का बिल था, उसको उन्होंने कहा ठीक है हम इसको लेके नहीं आएंगे। आपकी जो मांगे थी उसको डेढ़ साल दो साल पीछे रखने के लिए तैयार थे। तो आप सरकार को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते कि सरकार आपसे बातचीत नहीं कर रही थी, आप सरकार को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते कि सरकार आपकी बातें मान नहीं रही थी। हाँ, जो ये था कि आप फौरन वापस ले लीजिए, वो उन्होंने नहीं माना, लेकिन तीनों कानूनों को डेढ़ से दो साल तक के लिए पीछे रखने के लिए तैयार हो चुके थे वो। अब किसान क्यों अपनी जिद पे अड़ा हुआ था? किसान को बात मान लेनी चाहिए थी। आप गलती आप लोगों की नहीं, आपको लगता है?
देखिए, इसमें दो मूल मांगों को लेकर आंदोलन हो रहा था। एक तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो एमएसपी वाली बात है उसकी लीगल गारंटी दो, इसके विषय में कोई चर्चा नहीं की गई। इन्होंने केवल ये कहा कि क्लॉज बाई क्लॉज जो है आप इसका डिस्कशन करते रहिए और कानूनों को वापस लो। वापस लेने की जगह इसको कम से कम जो है लंबे समय के लिए स्थगित करना और कमेटी जिसमें किसानों के प्रतिनिधि शामिल हो, उस तरीके की बात की जा सकती थी, लेकिन उसको भी सरकार ने नहीं माना है।
हम्म।
वास्तव में ये दिखाते रहे कि हम वार्ता कर रहे हैं, लेकिन वार्ता में जो डायरेक्शन होनी चाहिए वो नहीं थी, इस वजह से ये सारी चीज फेल हो गई। जी
बट ये तो आप मानेंगे ना कि सरकार आपकी बात पे बातचीत कर रही थी, सरकार आपकी बात को डेढ़ दो महीने दो साल के लिए पीछे रखने के लिए तैयार थी ना, तो सरकार तो झुक रही थी, ये तो मानेंगे आप कि नहीं मानेंगे आप? सरकार तो झुक रही थी।
नहीं, वार्ता कर रही थी, वार्ता कर रही थी, झुक नहीं रही थी।
सर, नहीं, आपकी बात आपकी बात आपकी बात मान के पीछे भी रख रही थी कानून को। उन्होंने कहा था कि ठीक है इसको इसको हम सस्पेंड कर देते कुछ समय के लिए। ये तो मानिए ना आप लोग, ये भी नहीं मानेंगे।
सस्पेंड सस्पेंड करने की बात जरूर कही गई थी, लेकिन जो मूल मांग थी उसके अनुसार जो एमएसपी वाली बात है, अगर उसको मान लेते तो सस्पेंशन पे हो सकता है किसान भाइयों को मनाया जा सकता था, लेकिन जब उसको नहीं मानेंगे तो कहीं ना कहीं उस वार्ता के सफल होने का कोई, और जो वार्ताकार थे उनको भी पूरी पावर नहीं सौंपी गई थी, वो भी जाकर के पूछते थे बार बार, तो इस वजह से ये
हम्म। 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 वो ठीक है, देखिए वो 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 सवाल ठीक है उसमें मैं उससे, लेकिन सरकार ने ऑन रिकॉर्ड जो है आप आप लोगों की बातें सुनी। अब मेरा सवाल आपसे, आप सरकार आपसे बातचीत नहीं कर रही, 22 जनवरी के बाद से सरकार ने आपसे बातचीत करनी बंद कर दी है, अब आप लोग क्या करेंगे? जो हाथ में मिल रहा था वो भी आपके हाथ से चला गया।
देखिए हमारे पास नहीं नहीं हाथ में मिला भी कुछ नहीं था। जो जो लोकतंत्र में बाबा साहब भीमराव अंबेडकर साहब ने हमें जो अधिकार दिए हैं कि भाई उंगली के माध्यम से उंगली दबा के आप वोट देते हैं, वोटों से सीट बनती है, सीटों सीट से पावर मिलती है, तो हम फंडामेंटल पे लौटेंगे कि हमने हम आपको वोट नहीं देंगे, हमारे सीने पे आपने कील ठोक दी है और हमारी बात को आप नहीं मान रहे हैं, हमारी शहादत पे शहादत होती चली जा रही है। और लोकतंत्र में कभी भी इस तरीके से निष्ठुर सरकार, कठोर सरकार या निर्दयी सरकार नहीं रही है। और मैं तो भाजपा के सांसदों से भी कहूंगा, जिस प्रकार से इनका विरोध गांव-गांव में हो रहा है, पिछले दिनों पूर्व सांसद गए थे मथुरा में, उनके ऊपर पथराव तक हो गया, हालांकि हम किसी हिंसा के समर्थक नहीं है, लेकिन इस तरह की चीजें हो रही हैं।
हम्म। हम्म।
इनको मालूम है नीचे से जबरदस्त प्रेशर इनके एमएलए हो चाहे सांसद हो सबके ऊपर है। और अंत में हम ये कहेंगे कि भाई ठीक है, अगर ये व्यक्ति नहीं मान रहे, वो ये कहते हैं कि भाई हम तो चाहते हैं कि ये आपकी बात मान लें और हमारा बड़ा भारी नुकसान हो रहा है, राजनीतिक नुकसान भी हो रहा है, हमें मालूम है कि जो है लेने के देने पड़ सकते हैं इस मामले में, लेकिन जो ऊपर बैठे हुए हैं वो हमारी बात नहीं मान रहे हैं। तो इसके लिए भी हमने कहा है कि भाई आपकी बात यदि ऊपर बैठे हुए नहीं मानते हैं, आपको 300 सांसद हमने बना के भेजा, 2024 तक हमारे ही तो हाथ कटे हैं, आपके हाथ नहीं कटे हैं।
हम्म हम्म
300 में से एक व्यक्ति को आपने अपना नेता चुना, वो प्रधानमंत्री बन गए। अरे भाई वो सांसद ही तो हैं, आप निर्णय ले लो, कल को 155-56 इकट्ठे हो जाओ तीन सौ में से और ये निर्णय ले लो कि हमने अपना नेता बदल दिया।
हम्म हम्म हम्म।
अगर ये बात नहीं मानते हैं तो आप तो इसकी तैयारी करो। ये बात भी हमने कहा, हमने कहा कि भाई किसी और व्यक्ति को चुन लो, किसी राजनाथ सिंह जी को ले आओ, किसी गडकरी जी को ले आओ और किसी तीसरे नेता को ले आओ, लेकिन इनसे तो मुक्ति पाओ। अगर ये बात आपकी नहीं मानते, क्योंकि आपकी जमानत जब्त होगी और इनको पता है कि हमारा भारी नुकसान हो रहा है, हो सकता है इस पर जो जी जी जी
आपके आपके आप जो बात कह रहे हैं, आपके कहने का मतलब ये कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो नरेंद्र मोदी जी को बदल दे, ये आप कहना चाहते हैं।
देखिए, इसमें कोई आश्चर्यजनक बात तो है नहीं। अभी उत्तराखंड के सीएम बदले गए हैं और लोकतंत्र में 300 जो सांसद हैं या जितने भी सांसद हैं, बहुमत के सांसद का जो नेता होता है प्रधानमंत्री होता है।
हम्म हम्म
कोई पत्थर की लकीर थोड़ी है, कोई भगवान थोड़ी है, कोई जो है देश से बड़े थोड़ी है।
हम्म हम्म
यदि राष्ट्र हित में काम नहीं करेंगे, जो मैंने तमाम उदाहरण आपके सामने पेश किए, चाहे वो बेरोजगारी का मामला हो, जीएसटी का व्यापारियों के ऊपर शिकंजा कस दिया गया हो, मध्यम वर्ग को नौकरियां ना मिल रही हो, पेट्रोल डीजल की जो स्थिति है, देश गड्ढे में, जो वास्तविक जीडीपी है वो गड्ढे में है और दूसरी जीडीपी यानी गैस डीजल पेट्रोल ऊपर जा रहा है। इन सबके चलते अगर इस एक व्यक्ति को, एक व्यक्ति की जो एक बैल की दाएं मैं बार बार कहता हूं चल रही है, जो सभी संस्थानों को कुचल रहे हैं और आपकी पार्टी को भी समाप्त कर देंगे, जीत नहीं पाएंगे तो उन्हीं को बदल दो, क्या तकलीफ है?
हम्म। बट आप बट आप आप देखिए ना, आपके आप तो ये बातें कह रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी को ये लगता है कि नरेंद्र मोदी के नेतृत्व की वजह से वो जीत रहे हैं लगातार और सारे सारे चुनाव जीत रहे हैं। आज की तारीख में आप देखिए पश्चिम बंगाल में किसानों का कोई मुद्दा नहीं है, असम में किसानों का कोई मुद्दा नहीं है, तमिलनाडु केरला में कोई मुद्दा नहीं है। आप लोग कैंपेनिंग कर रहे हैं लेकिन कोई मुद्दा नहीं, मुद्दे कुछ और चीजें हैं। तो क्यों क्यों भारतीय जनता पार्टी अपना नेता बदले? आपके मुद्दे हो सकते हैं
नहीं, देखिए मुद्दे हैं, मुद्दे हैं, खेती किसानी के मुद्दे हैं, वोट में वो परिलक्षित भी होंगे, दिखाई भी देंगे। और जो विरोध हो रहा है,
बट हमें तो दिखाई नहीं पड़ रहा है ना, हम लोगों को तो दिखाई नहीं पड़ रहा है ना। आपने कहा कि आप पश्चिम बंगाल जाके आप कैंपेनिंग करेंगे, आपके नेता वहां गए, वहां उन्होंने रैलियां भी की, पंचायतें भी की, लेकिन वो मुद्दा नहीं है आज की तारीख में।
नहीं
जो जो खबरें आ रही पश्चिम बंगाल से, असम से, वहां पर खेती किसानी और किसानों का ये मुद्दा नहीं है। तो ऐसे में आप कुछ इलाके में आप मजबूत है, ये बात सच है, लेकिन अगर देश के अंदर अगर नरेंद्र मोदी जी लोकप्रिय हैं तो लोकप्रिय हैं।
देखिए, मैं इसमें अगर सारे देश की भी ये बात करें तो आ, मैं बार बार बताता हूँ इस बात को, 90 करोड़ वोट जो पिछले 2019 के चुनाव में थी उसमें से 60 करोड़ वोट पड़ी थी और इनको 22 करोड़ 90 लाख यानी 37% वोट भाजपा को मिली थी।
हम्म। हम्म।
अगर 7 8 10% वोट किसानों के माध्यम से इनकी कम हो जाती है तो निश्चित रूप से ये 150 सीटें 200 सीटें कम हो जाएंगी इनकी।
हम्म। हम्म हम्म।
और भाजपा के अपने सांसदों को भी एंटी इनकम्बेंसी 10 साल की और जिस तरीके से अर्थव्यवस्था और तमाम चीजें खराब हो रही हैं इनको दिखाई दे रहा है। ये जो प्राइवेट कन्वर्सेशंस होती हैं, बातचीत इनसे होती है, ये मानते हैं इस बात को कि हम हारने जा रहे हैं। तो हमने इसीलिए इनसे निवेदन किया कि भाई अगर तुम हारे नहीं जा रहे हो तो कम से कम बीच में इनको बदल दो, कम से कम कुछ गुस्सा किसानों का शांत हो जाएगा।
हम्म।
किसान जो आपको पनिशमेंट देना चाहते हैं हो सकता है उसमें कुछ कमी आ जाए, तो इसको बदलने का भी एक ऑप्शन टेबल पर होना चाहिए। और कोई भी व्यक्ति निरंकुश नहीं होना चाहिए, कोई भी व्यक्ति भगवान नहीं है, कोई भी व्यक्ति इस देश से बड़ा नहीं है, ये बात जो है इनको समझ लेनी चाहिए।
बट ये तो बट ये ये तो आप मानेंगे ना कि मोदी जी देश के सबसे लोकप्रिय नेता, ये भी मानेंगे भारतीय जनता पार्टी को इस मुकाम तक पहुंचा रहे हैं, उनका बहुत भारी योगदान, ये आप मानते कि नहीं मानते इस बात को?
जी देखिए, बहुत भारी लोकप्रिय नेता तो आडवाणी जी भी थे और दो सी, सीटों से ला करके यहाँ तक बारह तेरह चौदह तक उनको पहुंचा पहुंचाने का काम उन्होंने भी किया था।
हम्म। हम्म।
एक क्षण आया, एक स्टेज आई जब उनको भारतीय जनता पार्टी को ये लग गया कि भाई इनकी वजह से तो हम हारने वाले हैं।
हम्म।
तो मैं तो निवेदन करूंगा और थोड़ा सा जो है अगर गांव की भाषा में कहूं कि भैया दाढ़ी इन्होंने बढ़ा ली है, गुफा में ये वहां जाकर के बैठे थे, झोला इनको ढूंढ के ले आ दो, इनको झोला थमा दो, वरना ये सारे देश को झोला थमा देंगे और भाजपा वालों तुम्हारी भी जमानत जब्त करा देंगे, तुम्हें भी झोला थमा के जाएंगे। इनको अभी बदल दो, नहीं तो तुम्हें बदलने जो है जनता जा रही है मजबूती से, मैं आपको जिम्मेदारी से बताने जा रहा हूं।
देखिए पुष्प, ये तो होने वाला नहीं है। भारतीय जनता पार्टी ये कतई नहीं करने वाली, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के एक एक नेता को लगता है कि मोदी जी की वजह से ही वो जीतते हैं, मोदी जी की वजह से ही उनका बहुमत है, मोदी जी की वजह से ही राज्यों के अंदर वो फैले हुए। अब आप लोग क्या करेंगे? चुनाव अभी 2024 बहुत दूर है, आज की तारीख में क्या आप लगातार बैठे रहेंगे? आप उठेंगे नहीं? चार महीने तो हो चुके हैं ऑलरेडी।
देखिए, लोहिया साहब ने ये कहा था कि जिंदा कौमें पांच साल तक इंतजार नहीं करती हैं, बीच में जो भी 20-25 चुनाव आएंगे उसमें इनका विरोध करने का, इनके खिलाफ वोट डालने का।
हम्म। नहीं, आप आपके कहने का मतलब ये कि आप लोग उठेंगे नहीं, आप लोग बैठे रहेंगे 2024 तक।
जी बिल्कुल बैठे रहेंगे, बिल्कुल यहाँ बैठे रहेंगे जब तक ये मांगे नहीं मान ली जाती। व्यापक आंदोलन है, इसमें और वर्ग भी जुड़ चुके हैं।
हम्म।
20-25 जो चुनाव आएंगे इनके खिलाफ वोट करने का काम करेंगे और 2024 में तो निश्चित रूप से इनको हटाने जा रहे हैं किसान।
हम्म।
और ये जो आपने कहा कि जिताते रहे हैं मोदी जी, अरे जिताते रहे होंगे, लेकिन आज का स्टॉक प्राइस इनका डाउन है, भविष्य में ये नहीं जिता पाएंगे।
हम्म। हम्म।
भविष्य के लिए अपना नया नेता तैयार कर लो।
हम्म।
और राजनीतिक व्यक्ति इस चीज को बड़ी दूर से सूंघ लेता है कि कौन जिताऊ है कौन जिताऊ नहीं है। तो मैं बता रहा हूं ये जिताऊ नहीं है, अब आगे आने वाले चुनाव में ये नहीं जिता पाएंगे। कोई निर्णय ले लो, देश हित में ले लो, अपने आप को बचा लो, देश को बचा लो, बीजेपी को बचा लो।
आप किसान आंदोलन, किसान आंदोलन और पुष्पेंद्र जी, किसान आंदोलन कहां जाएगा यहां से, क्या करेगा? आपने कहा बैठे रहेंगे, तो आप 2024 तक बैठे रहेंगे।
इसके अलावा
अगर 2024 से फिर मोदी जी आगे, फिर क्या करेंगे आप लोग?
नहीं नहीं, अब इनकी कोई संभावना आने की नहीं है। जो विरोध हो रहा है, जो हम लोग
नहीं, मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं, देखिए चुनाव में तो कुछ भी हो सकता है। इस देश के अंदर नोटबंदी हुई और उत्तर प्रदेश के अंदर बम्पर बहुमत से वो आ गए।
जी
कर्नाटक, तो ऐसा नहीं है कि वो जो बात आप कह रहे हैं, हो सकता है आपके दिल की ख्वाहिश हो, लेकिन जनता के बीच में ऐसे मुद्दे, किसानी का मुद्दा आज की तारीख में बड़ा मुद्दा नहीं दिखाई पड़ता।
जी।
हो सकता है वेस्टर्न यूपी के अंदर, हो सकता है पंजाब के अंदर, हो सकता है हरियाणा के अंदर, बंगाल में तो नहीं दिखाई पड़ रहा। तो मेरा, मैं लौट के फिर उसी सवाल पे आ जाता हूं, कब तक आप अपने जिद पर अड़े रहेंगे? क्यों नहीं आप बीच का रास्ता निकालते?
देखिए, मैं बहुत स्पष्ट कर दूं कि सात साल हो गया देश को इंतजार करते हुए, अच्छे दिन आने का इंतजार करते हुए, आम का फल लगने का इंतजार करते हुए।
नहीं नहीं, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं पुष्पेंद्र जी, मैं इसकी बात कर रहा हूं कि आप कब तक इंतजार करेंगे, कब तक इंतजार करेंगे?
जी,
आगे का रास्ता कुछ तो, कुछ तो बीच का रास्ता।
आगे का रास्ता देखिए चौबीस तक का
प्रधानमंत्री जी ने कहा कि एक फोन कॉल अवे हैं, आप लोग फोन कॉल करिए, बोलिए बातचीत के लिए तैयार है, बातचीत करिए हमारे साथ, बातचीत क्यों नहीं करते?
जी नहीं, इस इस विषय में तो बहुत स्पष्ट कह दिया गया है कि भैया बातचीत करने के लिए समय, स्थान, दिन नियत कर दीजिए, हम लोग आ जाएंगे।
हम्म,
लेकिन अगर देश ये सोच रहा है कि इस पेड़ पर आम के फल लगने वाले हैं तो गलत सोच रहा है। बबूल के पेड़ पर कभी आम का फल नहीं लगता है, इस बात को समझ ले देश।
हम्म,
सात साल हो गए, सत्तर साल आप इनको शासन देकर देख लो, जिस तरीके से स्थिति गंभीर देश की बनी हुई है, संस्थाएं कुचली जा रही हैं, देश को भी जागना होगा, किसानों को भी जागना होगा, इनके खिलाफ वोट का इस्तेमाल, ब्रह्मास्त्र जो है हमारा, उसका करना होगा और ये होगा। ऐसा नहीं है कि सदा सदा एक व्यक्ति का राज चलता रहता है। और मैं तो यहां तक कहूंगा कि भैया नरेंद्र नरेंद्र मोदी एक धोखा है, देश बचा लो मौका है, वरना ये सारी चीजों को बर्बाद कर देंगे।
चलिए, अब ये तो भारतीय जनता पार्टी को तय करना है और भारतीय जनता पार्टी इस बात को लेकर कन्विंस्ड है कि मोदी जी के नेतृत्व में ही वो जीत सकते हैं, दूसरे किसी नेतृत्व के बगैर वो जीत नहीं सकते हैं। ऐसे में किसान कब तक वहां बैठा रहेगा, कितना इंतजार करेगा? अगर सरकार चुनाव जीत जाती है बंगाल और असम के अंदर एक बार फिर से, तब आप लोगों का क्या होगा? तो बहुत सारे सवाल हैं। हमने कोशिश की है जानने की दरअसल किसानों का जो एक गुस्सा है वो क्यों है और सरकार उनसे बातचीत नहीं कर रही तो इस मकाम को किस हद तक वो आगे ले जाना चाहता। बहुत बहुत शुक्रिया पुष्पेंद्र हमसे बातचीत करने के लिए। Thank you so much.
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।